जी हलो दोस्तों मेरा नाम है अरुन उम्मीभ है आप लोग ठी होंगे दोस्तों देश में तीसरी बार मोधी सरकार बन गई है जिसके साथी मंत्रालों का भी बटवारा हो गया है बात अगर मोधी कैबिनेट में फामिल भीहार के मंत्रियों की करे तो आठ मंत्रियों को मंत्राले बाड दिये गए हैं जिसमें लोच्पा आर के अध्यच्छ चराग पासबान को अपने चाचा पसुपती पारस बाला मंत्राले मिला है चराग पासबान को खाद प्रंस्करण मंत्राले की जिम्मेदारी सौपी गई है 2019 की मोदी केविनेट में ये विवाग पसुपती पारस के पास था ये विवाग संभावना और भ्यार को बदलने की चमता रखने वाला विवाग है दरसल चराग पासबान का जिला खंगलिया है जहां मकई की पंपर खेती होती है और जिस हाजीपुर सीर से चराग पासबान चुनाब जीत कर लोगसबा पंचे है वहाँ केले की पंपर पैदावार होती है और दरबंगा, मदुबनी और समस्तिपुर जैसे जिलों में मखानी की खेती होती है ऐसे में खुड प्रोसेसिंग के काफी उद्द्यों व्यार में लगाई जा सकते है और रोजगार के अफसर भी पैदा किये जा सकते है वहीं व्यार में धान की भी अच्ची पैदावार होती है लेकिन प्रोसेसिंग दूसरे राज्यों में होती आ रही है जिसके बाद भ्यार के बजारों में आता है ऐसे में अगर राज्य मेही धानकी प्रोसेसिंग की बेवस्ता सुरू हो जाए तो रोजगार के सासा किसानों को उनके उत्पाद की साई कीमत भी मिल सकेगी ऐसा ही कुछ हल मक्का मकाने और खेले का है अगर इन उत्पादों की फुट प्रोसेसिंग ब्यार में हो तो ब्यार के बितास को रफ्तार मिल सकेगी हलांकी बीचे कुछ सालों में इस काम में तेजी आई है लेकिन अभी और शुदार करने की जरूरत है शिराग पासपान का खाद मंत्राले सम्भावनां से बरा है होटा चुके हैं शिराग पासपान के अलावा क्याबिनेट मंत्री जीतन राम माजी को MSME ग्रीराज सिंग को कपड़ा उद्द्योक ललन सिंग को पंचाय की राज और पशुपालन मंत्राले की जिम्मेदारी शौपी गई है नित्यनंद राई को दोवारा घ्रे मंत्राले की जिम्मेदारी मिली है इसके अलावा रामना ठाकुड को राज्य मंत्री और किसान कल्यान मंत्राले बनाया गया है सपीस चंद्व दोवे को राज्यमंतरी कोईला खरं मंतराले और राज भूसर चौधरी को राज्यमंतरी जलसकती मंतराले की जिम्मेदारी सौपी गई है तो इस तरह से भ्यार के 8 मंतरियों को मंतराले बाटे गई है थेंकि यूँ